हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है। क्यों amazing होने वाली है इसे आपको देखना होगा एंड तक और ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है। स्किप करेंगे काफ़ी कुछ मिस कर देंगे, तो इस वीडियो को देखना होगा आपको एंड तक। ओके दोस्तों, और इनकेस अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा और बेल आइकन को दबाने के बाद ही आपको नोटिफिकेशन मिला करेगी हमारे चैनल से अपकमिंग वीडियोस की। ओके दोस्तों, तो लाइक comment करना ज़रूरी है और चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट और आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आप थंबनेल देख के समझ गए होंगे कि आज की वीडियो किस बारे में है, लेकिन पूरी तरीके से नहीं समझे होंगे तो इस वीडियो को पूरी देखनी है आपको, ताकि आप पूरी तरीके से समझ सकें। चलिए दोस्तों, दोस्तों आपके मोबाइल में सेटिंग होती है, सेटिंग में आपको Accessibility सेटिंग मिल जाएगी ईजिली। आपको क्या करना होता है, आप पे सर्च सेटिंग का ऑप्शन तो होता ही है, वहाँ पे जाके आप Accessibility सर्च कर सकते हैं ईजिली। ओके दोस्तों, Accessibility आप इस तरीके से सर्च कर सकते हैं ईजिली। इनकेस अगर आप सर्च नहीं कर पा रहे हैं तो आप क्या, आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, आप और कुछ काम कर सकते हैं। आप डायरेक्ट सर्च ना करके, मैं आपको बता देता हूँ क्या कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपके सर्च में नहीं आ रही है, पहले तो आपको पूरी तरीके से सर्च करना है इस तरीके से। ओके दोस्तों, आप जैसे ही सर्च करेंगे देखिए ये इस तरीके से सर्च हो जाएगी और ये आपको पूरी लोकेशन बता देगी। लेकिन इनकेस अगर आपको पता है कि आपकी Accessibility कहाँ है तो आप Accessibility पे डायरेक्ट जा सकते हैं। ओके दोस्तों, चलिए मैं चाहूँ तो यहाँ से जा सकता हूँ और मैं चाहूँ तो डायरेक्ट भी जा सकता हूँ। ओके दोस्तों, यहाँ पे Accessibility आपको मिल जाएगी एडिशनल सेटिंग्स के अंदर, या फिर आपको बाहर भी मिल सकती है। ओके दोस्तों, ये डिपेंड करता है आपके मोबाइल के मॉडल पे। ओके दोस्तों, यहाँ पे आपको Accessibility मिल चुकी है। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा Accessibility मेन्यू का। क्या है ये दोस्तों, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, accessibility menu provide convenient shortcut that allow you to control your device. Accessibility दोस्तों वो चीज़ें होती हैं जो आप एक्सेस कर पाएंगे ईजीली, यानी कि इस सेटिंग का मतलब मैं बता रहा हूँ, ईजीली आप कर पाएंगे एक्सेस और आपको शॉर्टकट मिल जाएगा इस Accessibility के लिए। ओके दोस्तों, जैसे ही आप इसे ऑन कर देंगे, अब देखेंगे यहाँ पे, पहले मैं एक सेकेंड इसे कैंसिल करके नीचे दिखाई देता हूँ। नीचे सिर्फ तीन ऑप्शन आ रहे हैं दोस्तों, बैक करने का, होम स्क्रीन पे जाने का और उसके बाद सारे मेन्यूज़ को हटाने के लिए जो ऑप्शन आता है। ओके दोस्तों, अब मैं क्या करूँगा दोस्तों, इसको Accessibility मेन्यू को ऑन कर दूंगा। तो देखिए चौथा ऑप्शन यहाँ पे आ चुका है जो एक बिजूका की फॉर्म में है, जो जैसे कि आपने देखा होगा खेतों में एक बिजूका लटका होता है, वैसा ही ये लटका हुआ है। ये Accessibility, Accessibility मेन्यू का आइकन होता है। अब देख सकते हैं आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे क्लिक करके बहुत सारी चीज़ों को शॉर्टकट फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं।
गूगल असिस्टेंट को, Accessibility सेटिंग को पावर ऑफ वगैरह करना है तो वो भी कर सकते हैं, वॉल्यूम बढ़ानी है कम करनी है तो वो भी कर सकते हैं। वॉल्यूम पे क्लिक करेंगे हम तो वॉल्यूम आ जाएगा। ओके दोस्तों, रिसेंट जो भी टैब वगैरह होंगे वो सारे आ जाएंगे। स्क्रीन लॉक करनी है वो भी कर सकते हैं। स्क्रीन लॉक मैं करूँगा नहीं क्योंकि वीडियो मेरी बंद हो जाएगी। नोटिफिकेशन अगर चेक करनी है तो नोटिफिकेशन यहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, जो ऊपर आती हैं। इसके अलावा स्क्रीनशॉट लेना है तो डायरेक्ट मैं स्क्रीनशॉट भी ले सकता हूँ इस तरीके से क्लिक करके। स्क्रीनशॉट देखिए कैप्चर हो चुका है, तो काफ़ी अच्छी है ये। और यहाँ पे जाके टोगल पे जाके भी आप देख सकते हैं, जो ऊपर के टोगल्स होते हैं वो सारे आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। तो काफ़ी अच्छी सेटिंग है, इसके बारे में शायद आपको ना पता हो, लेकिन अच्छी सेटिंग है, इसे यूज़ कीजिएगा। ओके दोस्तों, मोबाइल की Accessibility अगर आपको शॉर्टकट में यूज़ करनी है तो आप यहाँ पे आके एक आइकन क्रिएट ईजिली कर सकते हैं, जो कि आपके मोबाइल में ईजिली मिल जाएगा। आप सर्च करके देखिएगा, इनकेस कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे बताइएगा। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है दोस्तों समझ में आई होगी, ये वीडियो वर्थ इट होगी। ओके दोस्तों, इनकेस अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing टिप्स, ट्रिक्स और नई नई वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।